फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel computer in Hindi में। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे पॉलीगन टूल के बारे में। तो दोस्तों पिछले ट्यूटोरियल में हमने पॉलीगन और स्टार टूल के बारे में पढ़ा था। अब इसके अंदर आने वाले सारे टूल के बारे में एक एक करके जानेंगे। तो दोस्तों चलिए अब हम जान लेते हैं कॉम्प्लेक्स स्टार के टूल के बारे में। तो कॉम्प्लेक्स स्टार बताने से पहले मैं आपको एक स्टार टूल लेकर के बना देता हूँ। स्टार टूल लिया, ये देखिए दोस्तों, स्टार टूल और कॉम्प्लेक्स स्टार टूल दोनों सेम है, थोड़ा सा अंतर है। अब देखते हैं, ये रहा, देखिए ये कॉम्प्लेक्स स्टार है और ये स्टार टूल है। तो अब इसमें देख सकते हैं कि यहाँ पे नोट्स एक दूसरे को क्रॉस नहीं कर रहे हैं, जबकि इसमें सारी लाइनें एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं। तो दोस्तों अगर इसकी नोड हमें कम या ज़्यादा करनी है तो हम प्रॉपर्टी बार में जाके कम या ज़्यादा इसके नोट्स कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, जैसा भी करना है हमें कर सकते हैं। अगर इसकी आउटलाइनिंग हमें मोटी करनी है तो हम यहाँ से आउटलाइन मोटी कर सकते हैं। ये रहा दोस्तों। अब आगे चलते हैं ग्राफ पेपर। ग्राफ पेपर का यूज दोस्तों अधिकतर टेबल बनाने के लिए किया जाता है। तो अब देखते हैं दोस्तों, ग्राफ पेपर हम टूल लेते हैं और इसके बाद ये रहा। अब इसमें देख सकते हैं कि बहुत सारे कॉलम हैं, बहुत सारी रोज़ हैं। अगर हमें इन सब रोज़ और कॉलम को कम या ज़्यादा करना है तो हम यहाँ से प्रॉपर्टी बार में जाके जैसा भी हमें लेना है हम सेलेक्ट करके, उतना सेलेक्ट करके हम ग्राफ पेपर बना सकते हैं। अब देखिए हमने तीन कॉलम कर दिया और बारह रो। अब देखिए कॉलम हमारे तीन है और रो हमारी बारह है। तो दोस्तों ये रहा ग्राफ पेपर। अब इसके बाद आता है स्पाइरल टूल। स्पाइरल टूल का यूज लाइनिंग हमारी जो होती है गोलाकार में होती है दोस्तों, जैसे मॉर्टिन जलाते हैं उस टाइप का डिजाइन बनाने के लिए। देखिए ये रहा, ये रहा दोस्तों। अब इसकी भी देख सकते हैं कि इसकी भी जो लाइनें चल रही हैं, चार लाइनें चल रही हैं, एक दो तीन चार। तो दोस्तों अगर इसे कम या ज़्यादा करना है तो हम यहाँ से भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अगर मान लीजिए हमने दस कर लिया, अब अब जो ड्रा करेंगे तो ये दस लाइनों में बन रही है। तो देख सकते हैं दोस्तों। अब इसके बाद आ जाता है बेसिक शेप। तो बेसिक शेप के अंतर्गत दोस्तों बहुत सारे शेप बने बनाए मिलते हैं। तो इसको बताने से पहले हम सबसे पहले ये सारी चीज़ें हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं जितने भी ऑब्जेक्ट हैं। तो दोस्तों सबको सेलेक्ट करने के लिए या तो हम पिक टूल ले करके सेलेक्ट ऑल करें ड्रैग करके, या कीबोर्ड से ये देखिए, या तो कीबोर्ड से हम कंट्रोल प्लस ए प्रेस करें तो भी सेलेक्ट हो जाएगा, ये रहा। या फिर दोस्तों हम पिक टूल पे डबल क्लिक कर देंगे तो भी हमारा सेलेक्ट ऑल हो जाएगा। देखिए जैसे ही हमने डबल क्लिक किया सारे के सारे सेलेक्ट हो गए। अब हम इसको डिलीट कर देते हैं दोस्तों। अब आगे चलते हैं हम बेसिक शेप के बारे में। बेसिक शेप में क्या होता है, जैसे ही हम इस टूल को लेंगे, दोस्तों बेसिक शेप टूल हम लेते हैं। अब यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टी बार में हम जाएंगे तो ऊपर बहुत सारे शेप मिलेंगे, जो कि परफेक्ट शेप नाम है इस ऑप्शन का। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसमें देखिए बहुत सारे शेप बने बनाए ऑलरेडी मिल रहे हैं। जैसे मान लीजिए अगर हमें हार्ट बनाना है तो हम हार्ट ले लेते हैं, ये रहा, जैसा भी हार्ट बनाना है। अगर हम कंट्रोल बटन दबा करके ड्रैग करेंगे माउस तो ये एकदम बराबर चारों दिशाओं में बराबर ही बड़े बनेगा। इसके बाद दोस्तों इसमें बहुत सारे हैं जो भी हमें लेना है। मान लीजिए हम प्लस का साइन लेना चाहते हैं, ये प्लस का साइन बन गया। और दोस्तों अब इसमें एक देख रहे होंगे ये ये रेड कलर का निशान है, तो ये इस रेड कलर पे लेके जैसे ही माउस आएंगे तो माउस का पॉइंटर चेंज हो जा रहा है। तो हम इसको छोटा या बड़ा इसको इसका साइज चेंज कर सकते हैं। देखिए दोस्तों ये साइज चेंज हो गई। ऐसा अधिकतर में होता है। अब जैसे मान लीजिए अगर हम यहाँ से दूसरा कोई शेप लेते हैं, मान के चलिए ये लेते हैं। अब इसमें भी देखिए एक आ रहा है तो हम इसको भी नीचे या ऊपर या टेढ़ा मेढ़ा कर सकते हैं। देखिए इस तरह से हम इसको बना सकते हैं, जो भी इसका शेप बना हुआ है पहले से उसमें चेंजेस कर सकते हैं। अब दोस्तों आ जाते हैं हम एरो शेप में। एरो शेप लेंगे तो इसमें भी बहुत सारे मिलेंगे। अब यहाँ से ऊपर से हम परफेक्ट शेप में जा कर के देख सकते हैं, इतने सारे शेप पहले से बने बनाए हमारे coreldraw में हैं। तो जो भी हमें बनाना है, एरो बनाना है तो मान के चलिए डाउन एरो बनानी है तो हम डाउन एरो ले लेते हैं। अब इसमें भी देखिए रेड कलर का निशान है तो इसको लेकर के हम इसको इसका आकार चेंज कर सकते हैं। देखिए ये रहा, जैसा भी करना है कर सकते हैं। तो इसमें बहुत सारे शेप मिलेंगे, जैसा भी हमें शेप बनाना है वैसा हम शेप यहाँ से बना सकते हैं। मान के चलिए ये वाला बनाना है तो ये रहा। अब इसमें देखिए एक रेड है और एक येलो है, तो इसमें इसका मतलब ये है कि इसमें दो डिजाइनें बनी हुई हैं। तो इस पर लेके जाएंगे तो देखिए ये नीचे वाला सारा चेंज हो रहा है, ऊपर वाला त्रिभुज जो है वो चेंजेस नहीं हो रहा है। और जब हम ऊपर वाले में करेंगे तो ये सारे का सारा कर रहा है। अब दोस्तों इसी तरह से है flow chart. Flow chart shape भी दोस्तों इसी तरह से है। अब इसमें हम फ्लो चार्ट ले चुके हैं। अब यहाँ से जा कर के हम फ्लो चार्ट के कैटेगरी के अंदर जितने भी शेप आते हैं वो सब सारे मिल रहे हैं। अब दोस्तों इसमें से जो भी हमें बनाना है उसको हम सिलेक्ट करके यहाँ से माउस ड्रैग करेंगे तो वैसा डिज़ाइन बन जाएगा। अगर इसमें कलर डालना है दोस्तों तो हम इसमें कलर भी डाल सकते हैं, जो भी कलर हमें देना है हम दे सकते हैं। अब इसके बाद तमाम सारे हैं, जैसे मान के चलिए आधा चांद बनाना है तो ये रहा, हाफ सिलेंडर की तरह बन रहा है। जो भी हमें बनाना है दोस्तों तो यहाँ पे डिज़ाइन बनी बनाई मिल रही है, हम यहाँ से बना सकते हैं। अब इसके बाद आगे चलते हैं दोस्तों, इसमें बैनर शेप, तो बैनर से रिलेटेड इसमें मिलेंगे। बैनर शेप पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ से चलते हैं, हम देखते हैं जैसा भी डिज़ाइन हमें बनाना है तो वो हम वहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अब इसके बाद हम जैसे ही माउस ड्रैग करेंगे तो वैसा ये बन रहा है। अगर इसमें भी इसके आकार में बदलाव करना है तो हम इस रेड और येलो पे ले जा कर के बदलाव कर सकते हैं। ये रहा देखिए, और येलो कलर से हम ये बदल सकते हैं। देखिए जैसा भी हमें बनाना है बना सकते हैं। और इसमें अगर कलर डालना है तो हम सिलेक्ट करके जिस भी कलर पे क्लिक करेंगे वो कलर इसमें आ जाएगा। अब इसके बाद दोस्तों आ जाते हैं कॉल आउट शेप। अब इसमें कुछ कॉल आउट शेप मिलेंगे। अब देखते हैं इसमें कैसा है। ये सब देख रहे हैं जो कि कॉल आउट शेप कहलाते हैं। इनका यूज अधिकतर कार्टून वगैरह की तरह से दिखाने में बनता है। ये रहा, देखिए जो भी है हम ड्रैग कर लेंगे। कलर देना है तो इसमें हम कलर दे सकते हैं। जिस भी टाइप का हमें चाहिए होगा हम वो यहाँ से सेलेक्ट करके ड्रैग करेंगे, ये बन जाएगा। कलर भी दे सकते हैं इसमें। अभी तक हम इसमें पॉलीगन टूल के अंदर आने वाले सारे टूल के बारे में पढ़ चुके हैं। बहुत सारे टूल है, free hand, two point, Bezier, pen, B spline, polygon, three point curve, smart drawing, इन सब टूल के बारे में हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में पढ़ेंगे। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। और अब मिलते हैं दोस्तों अगले ट्यूटोरियल में। Thank you.